Hello friends, a very warm welcome to SEEKHSHA। उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे और जैसे जैसे एग्ज़ाम पास आ रहा है तैयारी आप ज़ोरों शोरों से अपनी बढ़ा रहे होंगे। Try to cross the limits now, ठीक है। अगर आठ घंटे पढ़ते थे तो दस ग्यारह घंटे पर उसको लेकर के जाओ। चौबीस घंटे पढ़ने वाला सिस्टम मत बनाने की कोशिश करना, डेफिनेटली उसमें जो पढ़ा हुआ है वो भी भूल जाओगे और मेंटल प्रॉब्लम्स क्रिएट होनी शुरू हो जाएंगी एग्ज़ाम से पहले। कोविड से अपने आप को बचा करके रखने की ज़रूर कोशिश करें। अगर पहले कोविड हो चुका है या वैक्सीनेटेड भी हो तब भी अपने आप को बाहर ना लेकर के जाएं। ये पेपर दो साल से आपको तरसा रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि जब ये पेपर फाइनली हो तब आपको कोविड हो गया और आप पेपर नहीं दे पा रहे। ओके एंड फ्रेंड्स, एक और इशू जो मेरे सामने आया, जो रेगुलरली कमेंट्स के अंदर पूछते हैं बच्चे कि सर कितने और लेक्चर्स रहेंगे industrial relations and labour law के। देखो, मैं अपने आप को सीमित नहीं रख रहा हूँ नंबर ऑफ़ लेक्चर्स में, आप भी मत रखें। जब तक मैं आपको कंसेप्ट्स प्रोवाइड करता रहूँगा आप करते रहो उसको, ठीक है। आप अपनी रिवीजन करते रहो, साथ साथ जो जो मेरे लेक्चर्स आते रहेंगे उनको देखते रहो, तो सीमित मत रखिए अपने आप को। Okay and occupational safety health and working conditions code शुरू करेंगे। दो कोड ऑलरेडी हो चुके हैं, ये हमारा थर्ड कोड है एंड इसको हम अराउंड फोर फाइव लेक्चर्स में कंप्लीट कर देंगे। मोस्ट प्रोबेबली ये आपको आज जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है इसके within one to two days ये सारे लेक्चर्स आपको अवेलेबल हो जाएंगे। ओके एंड वंस अगेन काफ़ी लंबा कोड है, 86 पेजेस का कोड है अगर आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड करते हो, लेकिन वो अपने लिए सारा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। उसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। तो सिर्फ और सिर्फ जो एग्जामिनेशन पर्पज़ के लिए इंपॉर्टेंट है वो चीज़ें हम यहाँ पर कवर करेंगे। कुछ चीज़ें उसके अलावा भी कवर हो जाएंगी, थोड़ी सी लेक्चर के अंदर भी एक्स्ट्रा होंगी जो एग्जाम के लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक बेसिक नॉलेज के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। चलिए, so this is the part one and इसके अंदर हमने बेसिकली क्या क्या डिस्कस करना है। एक तो जो आपके कोड के अंदर duties of employers and employees listed है वो देखेंगे क्या है। थर्ड शेड्यूल देखेंगे किस चीज़ के बारे में है और उसके अंदर क्या क्या है, और राइट ऑफ एम्प्लॉय देखेंगे। तो मेनली थ्योरेटिकल रहेगा। एमसीक्यूज अगर इस वाले जो आज का जो हमारा लेक्चर है इसमें से ज़्यादा एमसीक्यूज जो फॉर्म होंगे अगर, तो वो स्टेटमेंट बेस्ड एमसीक्यू फॉर्म होंगे, ठीक है। डायरेक्ट पूरे के पूरे एग्जैक्ट फैक्ट वाला जो है पार्ट यहाँ पर कम बनता है आपके लिए। ऑलराइट, चलिए। And MCQ courses guys, this is the time जब आपको एमसीक्यू सबसे ज़्यादा हेल्प करेंगे, तो I would recommend कि एमसीक्यू सॉल्व करो। और गैप लेबर लॉ और सोशल सिक्योरिटी के लिए तो एमसीक्यूज़ के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है, वहाँ से जाकर के आप एमसीक्यूज़ परचेज कर सकते हो। अगर आपको शिक्षा के एमसीक्यूज़ नहीं करने और किसी के भी एमसीक्यूज कर रहे हो तो वो एमसीक्यूज जरूर सॉल्व करो। ऑलराइट, एंड कोई भी डाउट होता है कमेंट सेक्शन में पोस्ट कीजिए या व्हाट्सएप कर सकते हो nine zero four one two double four six eight nine पर, या फिर आप ईमेल भी कर सकते हैं। चलिए let us start. So first of all let us see the introduction. पहले तो हम ये देखते हैं कि ये जो आपका कोड है occupational safety code, ये कहाँ पर नहीं लागू होगा, ठीक है। तो ये किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिस में या किसी भी स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिस में या कोई भी जो आपका शिप ऑफ वॉर है किसी भी नेशनैलिटी का, ज़रूरी नहीं है कि वो शिप ऑफ वॉर सिर्फ और सिर्फ इंडिया का हो। अगर फॉर एग्जांपल अमेरिकन कोई शिप ऑफ वॉर है इंडिया के वाटर्स के अंदर वो है, तो वहाँ पर भी ये अप्लाई नहीं होगा। ओके, लेकिन यहाँ पर एक एक्सेप्शन है। ये एक्सेप्शन क्या है? अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के किसी ऑफिस ने या स्टेट गवर्नमेंट के किसी ऑफिस ने कॉन्ट्रैक्टर को काम दिया हुआ है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट लेबर के ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑफिस या स्टेट गवर्नमेंट का ऑफिस काम करा रहा है, ठीक है जी, तो उस केस में कोड अप्लाई होगा उस पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट लेबर के ऊपर जहां पर आपके सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट प्रिंसिपल एम्प्लॉयर है और उन्होंने एक कॉन्ट्रैक्टर को हायर किया हुआ है, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट लेबर के केस में आपका ये कोड अप्लाई होगा। जो परमानेंट एम्प्लॉयज हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के या स्टेट गवर्नमेंट के या जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिसेज हैं, वहां पर आपका occupational safety code 2020 अप्लाई नहीं होगा। वेरी इंपॉर्टेंट, डायरेक्टली क्वेश्चन के अंदर वो पूछ सकता है एप्लीकेबिलिटी, ठीक है। और ये जितने भी मैं लेक्चर्स कर रहा हूँ ना, इसके ऊपर सारे बच्चे मुझसे पूछते हैं फोन करके कि सर जो ये आपके एमसीक्यूज हैं इसके अंदर क्या नए वाले कोड्स कवर्ड हैं? बिल्कुल बेटा, इसके अंदर सारे नए वाले कोड्स आपके कवर होंगे, ठीक है, सारे के सारे नए वाले कोड्स कवर्ड कवर्ड रहेंगे आपके, ठीक है, चिंता मत करो उस बारे में बिल्कुल भी। चलिए अब देखते हैं duties of employer and employee. तो सबसे पहले एम्प्लॉयर के बारे में ड्यूटी क्या क्या इसके अंदर लिखा गया है। सबसे पहले तो बोलता है कि हैजार्ड्स से फ्री रखें वर्क प्लेस को, occupational safety and health standards के साथ कंप्लाई करें, एनुअल हेल्थ एग्जामिनेशन कराने की भी यहाँ पर बात की जा रही है कि जो एम्प्लॉयर है वो रिस्पॉन्सिबल है कि वो अपने एम्प्लॉयज़ का एनुअल हेल्थ एग्जामिनेशन कराए, और ये जो टेस्ट है या जो ये एनुअल हेल्थ एग्जामिनेशन है ये फ्री ऑफ कॉस्ट होना चाहिए एम्प्लॉयज़ के लिए, ठीक है। और इसके अंदर सारे एम्प्लॉयज़ आ जाएंगे इररिस्पेक्टिव ऑफ एज और एनीथिंग लाइक that, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट स्पेसिफाई भी कर सकती है कि इस पर्टिकुलर क्लास ऑफ एम्प्लॉयज़ के लिए आप ये स्पेसिफिक टेस्ट एक्स्ट्रा कराएंगे, ठीक है। किसी इंडस्ट्री के अंदर कोई काम कर रहा है तो उस इंडस्ट्री के लिए स्पेसिफाई कर देंगे। जैसे अगर कोई जो आपका माइंस है, ठीक है, या फिर आपकी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज है, वहाँ पर लंग्स वगैरह की प्रॉब्लम हो सकती है, तो गवर्नमेंट जो है वो स्पेसिफिकली कह सकती है कि आप टेक्सटाइल इंडस्ट्री वाले जो एम्प्लॉयर्स हैं वो अपने एम्प्लॉयज़ का लंग्स टेस्ट या कुछ भी जो है वो कराएंगे। Alright, so annual health examination होगा और फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, यानी कि इसके लिए जो पैसा है एम्प्लॉयर एम्प्लॉय से रिकवर नहीं कर सकता। Employer can not recover this from employee, ठीक है। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ऐसा नहीं है कि चल तेरा मैंने टेस्ट कराया तो तेरे मैं, अ, सैलरी में से पैसा काट लूंगा, ये वाली चीज़ नहीं होगी, ठीक है जी। हैजार्डस एंड टॉक्सिक वेस्ट अगर कुछ भी प्रोड्यूस हो रहा है तो उसका प्रॉपर डिस्पोजल होना चाहिए, इंक्लूडिंग योर ई वेस्ट। ये भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी सेट की गई है एम्प्लॉयर के ऊपर, ठीक है। लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट जरूर देना है हर एम्प्लॉय को अगर वो अपॉइंटमेंट उसकी एस्टैब्लिशमेंट में हो रही है, अनटिल एंड अनलेस वो कॉन्ट्रैक्ट लेबर नहीं है। तो अगर किसी को भी apart from contract labour employer hire कर रहा है तो उसको लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट देना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप उसको लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट नहीं दे रहे और आप अपने मस्टर रोल और रजिस्टर्स वगैरह में उसका नाम नहीं रजिस्टर कर रहे, just to show less number of people employed in your organisation, क्योंकि जैसे जैसे आपकी ऑर्गेनाइजेशन में नंबर ऑफ पीपल एम्प्लॉयड बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे आपके ऊपर जो, अ, लॉ की निगरानी है वो बढ़ती जाती है, लॉ की जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जो नॉर्म्स हैं वो बढ़ते जाते हैं। तो बहुत सी organisations they try to keep the number of employees hired in their organisation low, या वो जानबूझ करके दिखाते हैं कि लो है। ऑलराइट, उसके अलावा ensure that no charge is levied on any employee in respect of anything done or provided for maintenance of safety and health at workplace. अब अगर एम्प्लॉय की सेफ्टी एंड हेल्थ के लिए ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कुछ भी किया जा रहा है, ठीक है, अब फॉर एग्जांपल वहां पर एक एक्वागार्ड लगा दिया, ठीक है, एक वाटर फिल्टर लगा दिया कि पानी जो है वो एम्प्लॉयज को ताकि क्लीन एंड सेफ वाटर मिले ड्रिंकिंग के लिए। तो ऐसा नहीं है कि एक्वागार्ड लगाया तो वहां पर जाकर के वो कहेंगे कि ठीक है अब इस एक्वागार्ड का जो पैसा है एम्प्ल-, अ, सारे एम्प्लॉयज के बीच में डिवाइड करके सैलरी में से काटा जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं करना है बिल्कुल भी, ठीक है। और मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए तो मैं आपको बोल ही चुका हूं कि कोई एम्प्लॉयज का पैसा उसमें से नहीं काटा जाएगा। अगर कोई इन्वेस्टिगेशन हो रही है ऑक्यूपेशनल डिजीज को डिटेक्ट करने के लिए, अ, इंडस्ट्री के अंदर, तो वहां पर भी एम्प्लॉय, एम्प्लॉय देखो किसी भी चीज के लिए लायबल नहीं है इन सारी चीजों के लिए। जो भी ऑक्यूपेशन और सेफ्टी, अ, स्टैंडर्ड्स जो एश्योर करने हैं उसका सारे का सारा खर-, खर्चा जो है वो ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एम्प्लॉयर्स उठाएंगे। You can in no way deduct that money from the salary of the employees, okay. उसके बाद जो डिजाइनर्स, मैन्युफैक्चरर्स, इंपोर्टर्स और सप्लायर्स हैं उनकी क्या ड्यूटीज हैं। बेसिकली जो, अ, इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट्स को सप्लाई कर रहे हैं जिसके ऊपर अल्टीमेटली एम्प्लॉय जो है, जो वर्कर है वो काम करेगा। ऑलराइट, सो जो भी ये डिजाइनर्स हैं, मैन्युफैक्चरर्स हैं, इंपोर्टर्स हैं, इनको इंश्योर करना है कि जब इनकी मैन्युफैक्चरिंग हो रही थी, अ, proper care was taken, uh, uh, at that time so that health पर कोई इम्पैक्ट ना है। उसके अलावा जो भी मशीनरी है उसके ऊपर आपको एडिक्वेट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करानी है कि उसको किस तरीके से यूज़ करना है, कंडीशंस ऑफ यूज़ क्या है। और अगर कोई गुड्स इंडिया से बाहर मैन्युफैक्चर हो रहा है और अल्टीमेटली उसको इंडिया के अंदर इंपोर्ट किया जा रहा है तो उस केस में रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो इंपोर्टर के ऊपर डाली गई है कि वो स्टैंडर्ड्स को कंफर्म करे, ठीक है। तो वो ये नहीं कह सकता अगर कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो इंपोर्टर को लायबल, अ, माना जाएगा। वो ये नहीं क्लेम कर सकता कि मैंने तो इसको बाहर से इंपोर्ट किया था तो आप उस जाकर के मैन्युफैक्चरर को पकड़ो। नहीं, हम किसको पकड़ेंगे? इंपोर्टर को पकड़ेंगे।
उसके बाद कोड के अंदर बताया गया है कि कुछ एक्सीडेंट्स के लिए नोटिस देना पड़ेगा एम्प्लॉयर को। तो अगर किसी भी एस्टैब्लिशमेंट में कोई एक्सीडेंट हो रहा है जिसकी वजह से कोई मृत्यु हो गई, किसी एम्प्लॉय की डेथ हो गई, या फिर किसी को ऐसी बॉडीली इंजरी हो गई जिसकी वजह से जो एम्प्लॉय था वो 48 आवर्स या उससे ज़्यादा काम नहीं कर पाया, ठीक है, तो उस केस में उनको एक प्रॉपर नोटिस जो है वो देना पड़ेगा अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट को। ऑलराइट, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट को प्रॉपर एक नोटिस दिया जाएगा एंड उसके साथ साथ अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के साथ साथ एम्प्लॉइज को भी उनको एक इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी कि क्या ये कॉजेज हुए थे एक्सीडेंट के। ओके, सो प्रॉपर नोटिस देना पड़ेगा किस केस में, अगर डेथ हो जाती है या एक्सीडेंट की वजह से एम्प्लॉय को इंजरी हो गई जिसकी वजह से he was not able to work for a period of 48 hours. ऐसा नहीं है कि किसी किसी की उंगली के ऊपर हल्का सा कट लग गया तो नोटिस भेजना है। तो इसीलिए यहाँ पर एक पैमाना सेट किया गया कि 48 घंटे या उससे ज़्यादा अगर वो काम नहीं कर पाया because of the injury then you have to report it. Okay, उसके बाद अगर आ, कोई भी ऐसा नोटिस, ऐसा कोई इंसिडेंट जिसकी वजह से एक्सीडेंट हुआ है और डेथ हुआ है प्लांटेशन के अंदर, ओके, या बिल्डिंग या कंस्ट्रक्शन वर्क वाली एस्टैब्लिशमेंट के अंदर, ओके, सो जो रिक्वायर्ड अथॉरिटीज हैं यानी कि जो एम्प्लॉय एम्प्लॉयर्स हैं, जो मैनेजर्स हैं, उनको नोटिस किसको भेजना है, उनको नोटिस भेजना है within the two months of the occurrence, alright, to the required authorities. और अगर उस केस में कोई भी रिक्वायर्ड अथॉरिटी नहीं है, कोई स्पेसिफाइड अथॉरिटी नहीं है, तो वो चीफ इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर को या फिर इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर को नोटिस भेजेंगे दो महीने के अंदर अंदर। Okay, so this is specifically for the plantation and your construction work. चलिए, उसके बाद अगर कोई पर्टिकुलर डिजीज, फॉर एग्जांपल कोई वर्कर है एस्टैब्लिशमेंट के अंदर, उसको कोई एक डिजीज हो जाता है which is specified in the third schedule, alright, so उस केस में एम्प्लॉयर को प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटीज को वंस अगेन नोटिस सेंड करना है। अब इसके अंदर थर्ड शेड्यूल के अंदर कौन से कौन से डिजीजेज हम वो भी देखेंगे। ऐसा नहीं है कि उसको हल्का सा सरदर्द हो गया तो नोटिस भेजना है या माइनर फीवर हो गया तो नोटिस भेजना है। स्पेसिफाइड डिजीजेज हैं जिसके केस में उनको नोटिस बेसिकली भेजना है। Alright, now if any qualified medical practitioner attends on a person who is or has been employed in an establishment and who is to be suffering from any disease specified in the third schedule, the medical protect practitioner shall without delay send a report in writing to the office of, of the chief inspector cum facilitator. तो बेसिकली क्या है, फॉर एग्जाम्पल मैं एक वर्कर हूँ, मैं किसी एस्टैब्लिशमेंट के अंदर काम कर रहा हूँ, एक्स वाई जेड एस्टैब्लिशमेंट के अंदर, ठीक है, तो मुझे मेरी तबीयत खराब हो गई, तो मैं ए के पास गया, ए जो है ये डॉक्टर साहब हैं, तो मैंने डॉक्टर साहब को बोला ए को, डॉक्टर साहब मुझे ना थोड़ी बीमारी लग रही है, तो डॉक्टर साहब ने कहा चलो आपके टेस्ट करने पड़ते हैं। तो टेस्ट करने के बाद डॉक्टर साहब को पता चला कि मुझे एक बीमारी है which is specified in the third schedule, ठीक है, थर्ड शेड्यूल में वो बीमारी स्पेसिफाइड है। और डॉक्टर साहब ने मुझसे सब इन्फॉर्मेशन ले ली कि मैं कौन सी स्टैब्लिशमेंट में काम करता हूँ, क्या काम करता हूँ, on which position I am working and all. तो जब मुझे थर्ड शेड्यूल वाला डिजीज होगा तो डॉक्टर के ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी सेट की गई है कि डॉक्टर को जैसे ही ये बात पता चलेगी तो वो एक रिपोर्ट भेजेंगे चीफ इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर को, और अगर डॉक्टर ये रिपोर्ट नहीं भेजते तो उस केस में उनको पेनल्टी पे करनी पड़ सकती है टेन थाउजेंड रुपीज की। अगर बाद में ये पता चलता है कि डॉक्टर को पता था कि थर्ड शेड्यूल वाला डिजीज है, फिर भी डॉक्टर ने जो है नोटिस नहीं भेजा। ऑलराइट, अब थर्ड शेड्यूल के अंदर आपके कौन से डिजीजेज आ जाते हैं, जैसे लेड पॉइजनिंग हो गया, okay, including poisoning by any preparation और कंपाउंड ऑफ लेड, उसके बाद lead tetra ethyl poisoning, phosphorus poisoning, mercury poisoning, manganese poisoning, arsenic poisoning, nitrous fume की पॉइजनिंग हो गई, कार्बन बाइसल्फाइड की पॉइजनिंग हो गई, बेंजीन पॉइजनिंग हो गई, क्रोम अल्सरेशन हो गया, ओके, उसके बाद anthrax, silicosis, poisoning by halogens और halogen derivatives of the hydrocarbons, okay, pathological manifestation हो गया कुछ रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस की वजह से, प्राइमरी एपिथेलियोमेंटस कैंसर हो गया स्किन को, toxic anaemia, toxic jaundice, okay, oil asin और बाइसियोनासिस, एस्बेस्टोसिस, ओके, उसके बाद कोई और ऑक्यूपेशनल एलर्जिक सेंसिटाइजर की वजह से कोई बीमारी हो गई, noise induced hearing loss, industries के अंदर मशीनरी बहुत ज़्यादा नॉइज लेवल्स के ऊपर हैं अगर, beryllium poisoning, carbon monoxide, coal miner, phosgene, occupational cancer, isocyanate poisoning, toxic nephritis, ठीक है, तो ये सारे डिजीजेज हैं। अब क्या आपको ये 29 के 29 एज इट इज याद करने हैं? नहीं, सिर्फ इसको एक बार गो थ्रू करना है और दिमाग में थोड़ा सा चिपका लेना है, ताकि अगर वो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में पूछने की कोशिश करे कि which among the following is defined under the third schedule, all right, और इनकी डिटेल में जाने की भी जरूरत नहीं है कि कहीं हर बीमारी को गूगल करके उसकी डिटेल इकट्ठी करनी शुरू कर दो, कोई फायदा नहीं होने वाला पेपर में, बस एक जनरल सा आइडिया आपने ले लेना है, ठीक है। अब इस थोड़ा दिमाग अगर आप लगाओ कि इन थर्ड शेड्यूल की डिजीजेज अगर किसी को होती है तो क्यों इतना बोला गया है कि नोटिस देना पड़ेगा रिक्वायर्ड अथॉरिटीज को, क्योंकि अगर ये वाली प्रॉब्लम्स हो रही हैं तो उसके मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं, और वन ऑफ द रीजन ये होगा कि एम्प्लॉयर जो है वो प्रॉपर सेफ्टी एंड सिक्योरिटी अपने एम्प्लॉयज की एश्योर नहीं कर रहा है, and this can be very much dangerous for the other employees as well who are working in the organisation. So एक सोशल हैजार्ड ये क्रिएट कर सकता है जहां पर अगर हजारों लोग एम्प्लॉयमेंट में हैं। अब फॉर एग्जाम्पल एक ऐसी इंडस्ट्री है जहां पर लेड पॉइजनिंग की प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, because of the poisoned water और because of anything lead poisoning हो रही है, तो अभी तो आपको एक एम्प्लॉय का पता चला है कि हाँ भैया ये बीमार है, तो क्योंकि वो एनवायरमेंट ही कंटेमिनेटेड है, और अगर एनवायरमेंट कंटेमिनेटेड है देन डेफिनेटली बाकी के लोग भी बीमार होंगे। अब किसी इंडस्ट्री में अगर 2000 लोग काम कर रहे हैं, 3000 लोग काम कर रहे हैं बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में, तो डेफिनेटली एक सोशल हैजार्ड वहां पर हो सकता है। ओके, सो इसी वजह से इन डिजीजेस के लिए स्पेशली बोला गया है कि यू हैव टू नोटिफाई। चलिए अब देखो एम्प्लॉयर के ऊपर ड्यूटी है, तो कुछ ड्यूटी एम्प्लॉय के ऊपर भी डाली जाती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एम्प्लॉयर ही सेफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट है और एम्प्लॉय कुछ भी करता रहे and he doesn't cares about the safety and security, नहीं, ऐसा नहीं है। तो एम्प्लॉय के ऊपर क्या ड्यूटीज हैं? सबसे पहले तो एम्प्लॉय को खुद से रीजनेबल केयर लेना है for health and safety of himself. Okay, now for example एक फॉर एग्जाम्पल अब एक आयरन इंडस्ट्री का एग्जाम्पल ले लो, वहां पर कटिंग हो रही है, ठीक है, लोहे को काटा जा रहा है कटर के साथ, वो फायर कटर होता है और उससे बहुत सारे स्पार्कल्स निकलते हैं। तो एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को बोला है कि जब भी आपको कटिंग करनी है, एक नॉर्म सेट है कि वो एक गॉगल्स आते हैं, आपको वो यूज करना है, प्रॉपर आपने सेफ्टी गियर पहन करके उसको कटिंग करना है। बट कोई एम्प्लॉय ऐसा है कि वो he is very much you know relaxed कि नहीं, कैजुअली उसने क्या किया, बिना गियर को यूज किए he started cutting and ultimately sparkles went into his eyes and he got blind. तो अल्टीमेटली अब ऐसे केसेस में ड्यूटी देखो एम्प्लॉयर ने अवेलेबल कराया है इक्विपमेंट, अगर एम्प्लॉयर इक्विपमेंट अवेलेबल नहीं कराता देन एम्प्लॉयर का फॉल्ट है, लेकिन अगर एम्प्लॉयर इक्विपमेंट अवेलेबल करा रहा है लेकिन एम्प्लॉय उसका इस्तेमाल नहीं कर रहा है तो फिर who is to blame, employee is to blame. Okay, so reasonable के जो केयर है वो एम्प्लॉय ने लेना है अपनी हेल्थ के लिए भी और even for the workers who are working along with him, ठीक है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में अगर आपकी गलती हो गई तो जरूरी नहीं है कि वो सिर्फ आपको हार्म करे, वो बाकी लोगों को भी हार्म कर सकती है, ठीक है। उसके अलावा सेफ्टी एंड हेल्थ रिक्वायरमेंट्स के साथ कंप्लाई करें, एम्प्लॉयर के साथ कॉपरेट करें स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करने में। अगर एम्प्लॉय को ऐसा लगता है कि जो फ्लोर है, जो वर्किंग फ्लोर है, वहां पर कोई अनसेफ या अनहेल्दी प्रॉब्लम है, देखो एम्प्लॉयर क्या होता है, बड़ा मैनेजर है कोई, अब मुकेश अंबानी है, ठीक है, उन मुकेश अंबानी की कोई मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, तो Mukesh Ambani is not there, ठीक है, Mukesh Ambani is not working on the floor, Mukesh Ambani तो अपने दफ्तर में बैठे हैं, तो उनको नहीं पता चलेगा वहां पर कि क्या प्रॉब्लम हो रहा है। तो जब तक आप उनको बताओगे नहीं कि यार यहाँ पर ये वाला कंसर्न है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो सकती है, तब तक उनको नहीं पता चलेगा। तो अगर कोई अनसेफ और हेल्दी अनहेल्दी आउटकम है तो आप उसको रिपोर्ट करें, ओके, एंड विलफुली इंटरफेयर ना करें या मिसयूज ना करें या निग्लेक्ट ना करें किसी भी इंडस्ट्रियल अलायंस का। ओके, उसके अलावा every employee in an establishment shall have the right to obtain from the employer information relating to employees health and safety. Her employee के पास ये अधिकार है कि वो एम्प्लॉयर से इंफॉर्मेशन ले सके कि उसकी हेल्थ एंड सेफ्टी एश्योर करने के लिए वर्क प्लेस में एम्प्लॉयर क्या एक्शन ले रहा है। ओके, एंड अगर उसको लगता है कि नेसेसरी एक्शंस नहीं ले लिए जा रहे हैं तो वो अपने जो थॉट्स हैं, अपने जो व्यूज हैं, उनको रिप्रेजेंट कर सकता है in the front of the safety committee कि भैया ये इनएडिक्वेट प्रोविजंस हैं। एंड अगर सेफ्टी कमेटी के साथ सामने से भी कोई रिजल्ट निकल कर नहीं आता है, so he can also go to the inspector cum facilitator if unsatisfied. Alright, okay. Now the employer और any employee shall take immediate remedial action. अब अगर एम्प्लॉय एम्प्लॉयर को बता दिया एम्प्लॉय ने कि भैया ये दिक्कतें हैं, तो एम्प्लॉयर का राइट, एम्प्लॉयर की ड्यूटी है कि वो इमीडिएट रेमेडियल एक्शन इस केस में ले और जो भी एक्शन वो ले रहा है उसको एक रिपोर्ट की फॉर्म में इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर को एक रिपोर्ट बना करके दी जाए। ओके, और अगर एम्प्लॉयर को ऐसा लगता है एम्प्लॉय की बात सुनने के बाद कि नहीं, this purpose, this particular thing does not require a action, okay, इससे कोई इमिनेंट डेंजर नहीं है या इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, okay, so in that case also he must refer the matter to the inspector general. वो इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर के पास जाएगा कि देखो मेरे पास ये कंप्लेंट आया है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इससे कोई प्रॉब्लम हो रहा है। So ultimately inspector cum facilitator उसके ऊपर फाइनल डिसीजन लेगा कि एम्प्लॉयर को कोई एक्शन लेना है या फिर वो कंटिन्यू उसी तरीके से कर सकते हैं। Okay, so these are the rights of the employees. तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन इन वाली चीजों के अंदर से आपसे पूछे जा सकते हैं। Okay, so with this we come to the end of part one, and in the next video will discuss will be discussing some other important provisions, and I hope you like the lecture. Please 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 share the uh, session and please share the channel with your friends, okay, so that we can bring more and more interesting content for you. So I'll be taking your leave. Thank you very much. All the best and bye bye.